पीलिया यानी कि jaundice में हमें कौन सी चीज़ें खाना चाहिए और कौन सी चीज़ों का हमें सेवन नहीं करना चाहिए। देखिए, पीलिया बहुत इजीली हम जो है आइडेंटिफाई कर सकते हैं। हमारे जो आइज़ होते हैं, आइज़ का जो वाइटनेस, ये वाइट पार्ट जो होता है, यहाँ पे आपको येलो येलोविश यानी कि पीलापन नज़र आता है। दूसरा है यूरिन जो होती है हमारी, उसमें भी पीलापन नज़र आता है। बट ये जो सिचुएशन होती है सिमिलर टू कैरोटोनीमिया, यदि आपके हाथ स्पेशली हथेलियाँ जो होती है काफ़ी पीली दिख रही है, या आपका जो म्यूकस है या आपका ओरल कैविटी का जो पार्ट है वहाँ पे यदि आपको पीलापन नज़र आता है, that is different. ये कैरोटोनीमिया जो सिचुएशन होती है इसमें होता है जो कि हार्मलेस होती है, लेकिन या फिर कई बार कुछ मेडिसिन्स की वजह से भी जो है पीलापन नज़र आता है। Jaundice जो है ये लीवर के हर डिसीज़ में आपको देखने को मिलेगा। एक्चुअली यदि हम पीलिया की बात करें तो ये एक लक्षण है, ये कोई बीमारी नहीं है, ये हर ये जुड़ा हुआ है हमारे लीवर से। लीवर की कोई भी बीमारी होगी उसमें आपको थोड़ा बहुत पीलिया ज़रूर दिखेगा। दूसरा, कभी-कभी टाइफाइड में भी थोड़ा सा पीलिया देखने को मिलता ही है। बच्चे यदि छोटे होते हैं, नवजात शिशुओं में भी पीला पीलिया आखिर किस वजह से होता है, क्या मैकेनिज़्म होती है, और उस मैकेनिज़्म से चलते ही हम समझेंगे कि किन किन चीज़ों का सेवन करने से ये सिचुएशन बहुत ज़्यादा वर्सन हो सकती हैं। ब्लड में बिलीरुबिन की लेवल बढ़ जाती है, high bilirubin level in blood, that is the reason कि आपको पीलिया हुआ है या jaundice हुआ है। जो है शरीर में ब्लड में जो है बढ़ जाता है। नॉर्मली जो है बिलीरुबिन हमारे ब्लड में होना चाहिए 1.2, बट ये बढ़कर जो है 3 mg तक भी जा सकता है, उसके आगे भी जा सकता है। तो ये बिलीरुबिन क्यों बढ़ता है? बेसिकली लीवर में यदि कोई गड़बड़ है, लीवर के फंक्शन में कोई प्रॉब्लम आ रही है, लीवर अपना काम ठीक से नहीं कर पा रहा है, या आपके बाइल डक्ट की एंट्री ब्लॉक हो चुकी है, या लीवर डैमेज है, ऐसे में जो है बिलीरुबिन की लेवल बढ़ती है और डेली बॉडी में हर दिन जो है बिलीरुबिन बनता है। लेकिन उसका एक अलग तरह का मैकेनिज़्म होता है कि इस वे से आएगा और दिस वे से जाएगा। तो वो एवरी 120 डेज हमारे जो आरबीसीज होते हैं, आरबीसी यानी माने रेड ब्लड सेल्स, जिससे की वजह से हमारे ब्लड का जो कलर है रेड होता है, तो ये ब्रेक होते हैं और ब्रेक होने के बाद में एक प्रोडक्ट तैयार होता है जिसे हिमे कहा। और मेजरली जो बिलीरुबिन बनता है वो इसी हिमे कंपोनेंट के द्वारा ही बनाया जाता है। हिम कंटेनिंग प्रोटीन है और उसका ब्रेकडाउन हो रहा है, उसके चलते भी जो है आपका बिलीरुबिन बनता है। इनइफेक्टिव इरिथ्रोपोइटिस प्रोसेस में भी जो है बिलीरुबिन बनता है।
हीमे कंटेनिंग प्रोटीन जैसे कि मायोग्लोबिन है और ये डेली बनता है। अब क्या होता है, जो आपका लीवर प्रॉपरली है, एक हेल्दी लीवर की यदि हम बात करें तो आप जो भी एक्सेस में बन रहा है बिलिरुबिन वो शरीर से बाहर एक्सक्रीट कर देता है लीवर। यदि वर्किंग है, अच्छा इसका फंक्शन चल रहा है, तो ये एक्सेस में भी यदि बिलिरुबिन बन रहा है तो वो भी हमारे शरीर से वो बाहर एक्सक्रीट कर दिया जाता है। Jaundice मेजरली यदि हम देखेंगे तो यदि जो आरबीसी होते हैं इसका डिस्ट्रक्शन हो रहा है या लीवर कैंसर है या लीवर के सेल्स डैमेज है, हेपेटाइटिस हुआ है, उसमें भी जो है बिलिरुबिन प्रॉपरली एक्सक्रीट नहीं होता और जो है बिलिरुबिन ब्लड में वैसे का वैसा रहता है, जिसके चलते हम क्लियरली येलो कलर जो कि बिलिरुबिन के द्वारा बनता है वो हम क्लियरली देख सकते हैं। जो हमारे आइज़ का जो वाइटिश पार्ट है वहाँ पे आपको येलो कलर दिखेगा, पाम या सोल का पार्ट होता है वहाँ पे भी आप येलो कलर दिखेगा। लेकिन आप मेजरली देखिए जो ओरल कैविटी होती है, आपका म्यूकोसा हो गया या अंदर का जो भाग होता है मुँह के, वो आपका येलो नहीं दिखता है। ये सिचुएशन कैरोटीनीमिया भी बन सकती है, ये कि बहुत हार्मलेस है और बहुत यूजुअली क्या होता है कि कैरोटीन या हम जो जिसमें मैंगो है या जिसमें विटामिन ई का प्रिकर्सर जो वेजिटेबल वेजिटेरियन फूड्स में होता है, वो एक्सेसिव सेवन की वजह से, जैसे हम पपीता खाते हैं या मैंगो लेते हैं, ज़्यादा विटामिन ई के प्रिकर्सर वाले बीटा कैरोटीन रिच या कैरोटीनॉइड रिच फूड का सेवन हम जब करते हैं तब जाके जो है हमारा कैरोटीनोमीनिया बढ़ सकता है और जिसके चलते जो है म्यूकस भी हमारा पीला होता है, ओरल कैविटी में भी पीलापन दिखता है, तो ये आपका पीलिया नहीं है। दूसरा, आप ये समझ लीजिए कि आपका आइज़ का कलर यदि पीला है, यूरिन आपकी जो है डार्कर येलो कलर की जा रही है और आपका स्टूल का जो कलर है पहले से लाइटर है और आपके हाथों में सोल पाम जो होते हैं या नेल्स नाखून जो होते हैं, यदि आपको यहाँ पे येलो कलर दिख रहा है that is mean कि ये पीलिया हो सकता है, जिससे कि आप टेस्ट कर सकते हैं बिलिरुबिन की। बिलिरुबिन यदि आपके बॉडी में 1.2 mg से ऊपर में है, कभी-कभी 4 mg तक जा सकता है, तो ये जो है ये क्लियर इंडिकेशन है कि बॉडी में पीलिया बना है, jaundice की सिचुएशन होती है। ये लीवर सेल्स डैमेज है, लीवर हेपेटाइटिस बना है या आरबीसी अच्छे से फॉर्म नहीं हो रहे, डिस्ट्रक्शन हो रहा है आरबीसी फॉर्म होते वक्त, तो ये जिससे कि ही में बनेगा ज़्यादा और जिससे कि क्या है बिलिरुबिन और ज़्यादा एक्सेस में बनेगा, तो ये अदर अदर कॉज हो सकते हैं। देखिए कि कौन से भाग में जो है डिस्टर्बेंस आ रहा है उसके अकॉर्डिंग इसका तीन भागों में डिवाइडेशन किया गया है कि डिपेंड करेगा कि कौन से मैकेनिज्म से जो है बिलिरुबिन बन रहा है उसके अकॉर्डिंग उसका क्लासिफिकेशन कर दिया है। जैसे कि यदि आरबीसी में डिफेक्ट है, इंट्रिंसिक डिफेक्ट इन आरबीसी, या हम extrinsic cause of external to RBC, RBC से रिलेटेड यदि आपको पीलिया हुआ है तो इसे हम प्री हेपेटिक या हीमोलिटिक जो है jaundice कहते हैं। यदि लीवर के पैरेन्काइमल सेल्स जो होते हैं इसमें यदि कोई डिफ़ॉल्ट आता है तो आपको हिपैटो हिपैटिक या हेपेटोसेलुलर जो है jaundice हम इसे कहेंगे। तीसरा है यदि में यदि बिलिरुबिन कॉन्जुगेटेड हुआ है क्योंकि ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ बाइलरी पासेस में डिफ़ॉल्ट आया है तो इसमें यदि दिक्कत आ रही है तो इसे हम पोस्ट हिपैटिक कोलेस्टैटिक जो है jaundice हम उसे कहते हैं। ये तीन तरह का क्लासिफिकेशन किया जाता है jaundice का कि डिपेंडिंग ऑन which path, मतलब कहाँ पे डिफ़ॉल्ट आ रहा है उसके अकॉर्डिंग जो है उसका क्लासिफिकेशन किया गया है। नेक्स्ट, यदि नवजात जो बच्चे होते हैं उनकी यदि आप आंखें चेक करते हैं तो वहाँ पे आपको पीलापन ज़रूर नज़र आता है, तो ये नियोनेटल jaundice जिसे कहा जाता है, तो इसके अकॉर्डिंग भी हम थोड़ा सा जान लेते हैं। तो नियोनेटल jaundice जो यूजुअली हार्मलेस होता है, इसमें हमें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होती है और ये इन्फेंट मतलब जब बच्चे के दूसरे दिन से ही, जन्म के दूसरे दिन से हमें देखने को मिलता है और ये नॉर्मली आठ दिन तक रहता है या कभी-कभी ये जो है पंद्रह चौदह पंद्रह दिन तक भी रह सकता है यदि प्रीमैच्योर बर्थ है। यदि हम इसे कम करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें जो है treatment sunbath is effective treatment है और दूसरा है अल्ट्रावायलेट बी या विटामिन डी प्रोडक्शन यदि हम बढ़ाते हैं बच्चों में, या bilirubin count is lower through bowel movement and urination, so frequent and effective feeding are specially important होता है। तो बच्चों में यदि आपको पीला पीलिया दिख रहा है तो आपको क्या करना है, फ्रिक्वेंटली उसे जो है आप फीडिंग करते रहिए करते रहिए, जिससे क्या होगा फ्रिक्वेंटली यूरिनेशन होते रहेगा, फ्रिक्वेंटली जो है स्टूल पास होते रहेगी, जिससे कि बिलिरुबिन लेवल धीरे धीरे कम होता रहेगा। तो इसमें कोई हार्मलेस थिंग नहीं है, हमें कोई अलग से ट्रीटमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन यदि एडल्ट को यदि पीलिया होता है तो उसमें हमारा खान पान, मेडिकेशन का जो डिपार्टमेंट है वो आपके डॉक्टर से आप सलाह लेकर उनकी मेडिसिन आप स्टार्ट कर सकते हैं। हम इस वीडियो में केवल डाइट के बारे में जानने वाले हैं कि पीलिया में हमारा डाइट किस तरह से होना चाहिए। कई लोग थॉट करते हैं कि पीली चीज़ों का सेवन करने से पीलिया बढ़ता है, जो कि यूजलेस है और टोटली मिथ होता है। यदि हमें जो है पीलिया होता है तो हमें हल्दी या पीली चीज़ों से दूर भागना नहीं है, बल्कि हमें जो है फैट का सेवन कम करना है। जो चीज़ें आपका बिलिरुबिन लेवल बढ़ा रही हैं उन चीज़ों का सेवन हमें स्ट्रिक्टली नहीं करना है और जो चीज़ें जो है बिलिरुबिन के प्रोडक्शन को कम कराती है वही चीज़ें हमें खाने के रिगार्डिंग खाने में जो है समावेश करना होता है। तो जो लाइन ट्रीटमेंट हम देखेंगे डाइट किस तरह से होना चाहिए। यदि पेशेंट अच्छा है, इनमें सीवियरिटी ज़्यादा नहीं है, नॉर्मल है, सिर्फ पीलिया हमें दिख रहा है, तो हमें क्या करना है, कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा लेना है, प्रोटीन थोड़ा सा मॉडरेट रखना है, लेकिन हमारे लिए जो मेन कल्प्रिट है वो है फैट। जितना हम फैट मतलब जिसमें तेल है, जिसमें वसा है, ऐसी चीज़ों का सेवन जितना हम कम कर सकते हैं उतना हमें कम करना चाहिए। तीसरा, पानी अच्छा पीना चाहिए, फ्लूइड, वाटरी फ्लूइड हमें ज़्यादा लेना है। सूप आप ले सकते हैं, शरबत आप ले सकते हैं, कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा से ज़्यादा लेना है, रोटी, चावल, ब्रेड, बिस्किट भी आप ले सकते हैं। इन चीज़ों का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करना है। प्रोटीन थोड़ा जितना पहले लेते थे या जितना आपको चाहिए उससे थोड़ा स्लाइटली आप कम ले सकते हैं।
तो तीन से पाँच दिन के दौरान जो है आपको क्या करना है, पानी या तरल पदार्थ जो होते हैं उनका सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करना है। नारियल पानी आप ले सकते हैं, प्लेन वाटर आप ले सकते हैं या इन्फ्यूज़ वाटर आप ले सकते हैं, या आपको जो भी फ्लेवर वाटर पसंद है वो भी आप ले सकते हैं। मेन इतना मतलब हमारा मोटो ये होना चाहिए कि हमारे फ्लूइड जो है बॉडी में ज़्यादा से ज़्यादा आप इंस्टेड ऑफ कर जो है सब्जी की जगह में जो है ब्रॉथ बना सकते हैं सब्जियों का, करी सब्जी जो लिक्विड वाली जो सब्जियाँ होती हैं वो आप बना सकते हैं, और फ्रूट जूसेस आप ले सकते हैं, कांजी आप ले सकते हैं, या सूप, वेजिटेबल सूप्स आपके लिए बेहतर होता है। तो इन चीज़ों का आप तीन से चार दिन तक जो है फ्रिक्वेंटली आप यही चीज़ों का सेवन करें। उसके बाद में जो है धीरे धीरे जो है जो मीडियम कंसिस्टेंसी वाले फ्लूइड होते हैं, जैसे कि आप खिचड़ी ले सकते हैं या साबूदाना आप ले सकते हैं या सूजी होती है वो भी आप ले सकते हैं, दलिया आप ले सकते हैं, जो भी लाइट हो, हल्का हो, बट जिसमें कि अच्छी खासी कैलोरीज हो, जैसे कि वो मतलब उसमें कार्बोहाइड्रेट का समावेश हो, इस तरह का खाना आप ले सकते हैं। दाल चावल की खिचड़ी है या आप सिंपल दाल चावल भी आप ले सकते हैं। किसी भी प्रकार के स्पाइसेस और किसी भी प्रकार का घी, बटर या जिसमें भी आपको फैट मिलता है, नट्स भी इवन आपको नहीं लेना है। ये बात अपने माइंड में रख देना है कि हमें किसी भी प्रकार का, इवन हम जो सब्जी बनाएंगे या हम जो ब्रॉथ बनाएंगे, सूप बनाएंगे, उसमें भी हमें किसी भी प्रकार का तेल नहीं मिलाना है। बिना ऑयल की आपको सब्जी खाना है, बिना जो है घी की आप रोटी खाएंगे या बिना घी के दाल चावल भी खाते हैं तो ये बहुत अच्छा होता है बिलीरुबिन लेवल को मैनेज करने के लिए। अब इसमें कई लोगों का सवाल होगा, क्या मैं फ़िश खा सकती हूँ या क्या मैं मीट या चिकन का जो है समावेश अपना डाइट में कर सकती हूँ। देखिए, कुछ हफ्तों के लिए, दो से तीन हफ्तों के लिए जो है, जब तक कि आपका बिलीरुबिन लेवल नॉर्मल ना ना आए, जब भी आप टेस्ट करोगे तब आप अपना बिलीरुबिन लेवल चेक करते रहेगा कि ये जो नॉर्मल होता है one point two M G, ये इतना है या इससे बड़ा है। इससे बड़ा है तो आप बिल्कुल भी मत लीजिएगा, क्योंकि इसमें भी बहुत ज़्यादा जो है कोलेस्ट्रॉल प्रेजेंट होता है, फैट प्रेजेंट होता है, तो आपको नॉनवेज सोर्स भी अभी भी नहीं लेना है। और जब आपका बिलीरुबिन लेवल नॉर्मलाइज होता है तो सबसे पहले जो है आपने फ़िश आप इंक्लूड कर दीजिए, जिससे कि डाइजेशन के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। या जो जितनी भी सब्जियों का आप जो है ब्रॉथ बना सकते हैं, सब्जियों की जो जो सब्जी हम बनाएंगे उसमें हम लिटिल अमाउंट में थोड़ा सा ना के बराबर हम ऑयल का तड़का बनाकर जो है आप ले सकते हैं। और कुछ हफ्तों के बाद में जो है आप चिकन है या मटन है उसके भी स्मॉल स्मॉल पीसेस करके जो है और कम पोर्शन से लेकर आपको स्टार्ट करना है। याद रखिए, आपको नॉनवेज थोड़ा जो है इसमें धीरे से ग्रेजुअली आपको स्टार्ट करना है। बट आप फ़िश जो है दो हफ्तों के बाद में फ़िश का सेवन आप चालू कर सकते हैं। राइस, दाल, सब्जी, रोटी, चावल, जो एज यूजुअल जो नॉर्मल खाना होता है वो आप दो हफ्ते के बाद में जब आपका बिलीरुबिन लेवल नॉर्मल लेवल में आ जाता है तब आप धीरे धीरे ग्रेजुअली ये चीज़ों का सेवन स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें हल्दी या पीली चीज़ें खाने से या जो भी पीले कलर का फूड है वो खाने से कोई दिक्कत नहीं होती है। हल्दी उल्टा इसमें अच्छा होता है, हल्दी वाली चीज़ें आप खा सकते हैं। जो नहीं खाना है वो स्ट्रिक्टली किसी भी तरह का फैट या किसी भी तरह का तेल और बिलीरुबिन लेवल नॉर्मल आ गए हैं और आपको थोड़ा अच्छा फील हो रहा है तो आप ऑयल को भी ग्रेजुअली जो है इंटेक बढ़ाइए। आप ऑलिव ऑयल ले सकते हैं या एमसीटी ऑयल जैसे कि नारियल का ऑयल जो है वो आप तड़के के लिए यूज़ कर सकते हैं, या सिंपल जो भी बहुत क्रीम है, बटर है, इस तरह के से जो जिसमें कि एमसीटी ऑयल प्रेजेंट हो, इस तरह का ऑयल आप खाने में समावेश कर सकते हैं। और जब तक आप यदि आप ठीक भी होते हैं और बिलीरुबिन प्रोडक्शन नॉर्मल भी होता है, फिर भी उसके बाद में आपको कुछ सप्ताह के लिए अब जितना ऑयल का इंटेक कम रखोगे उतना ये जो है रिकवरी अच्छी होगी और सस्टेन रहेगा। अदरवाइज़ आप यदि और फैट का इंटेक बढ़ा दोगे जिसमें कि और ज़्यादा बिलीरुबिन बनेगा और वो और ज़्यादा जो है सिचुएशन वापस से आने की संभावना होती है। इसलिए फैट्स और ऑयल का जितना हो सके उतना आप जितने दिन तक आप कर सकते हैं, दो तीन हफ्ते आफ्टर रिकवरी भी ये आप जो है आगे जारी रखिए। जो ब्रेकडाउन होगा प्रोटीन का या ग्लाइकोजन स्टोर जो है कम हो जाता है इसमें वो हमें इम्प्रूव कराना है, या लीवर का फंक्शन यदि हमें बढ़ाना है जिसमें कि इन्फेक्शंस एजेंट्स है होते हैं जिसकी वजह से इन्फेक्शन बढ़ता है लीवर में, उसकी वजह से भी पीलिया बनता है, तो उसको हमें कम करना होता है। इसलिए कार्बोहाइड्रेट का इंटेक एज मच एज आपको हाई रखना है, जैसे कि ब्रेड, चपाती, सूजी, ओट्स, दलिया, गेहूँ, राइस, जो भी कार्बोहाइड्रेट रिच फूड है उनका सेवन आप कर सकते हैं। प्रोटीन जो है होता है हमारा मॉडरेट अमाउंट में होना चाहिए, क्योंकि नेगेटिव नाइट्रोजन बैलेंस को मैनेज करना है और टिश्यू का रिजनरेशन करना है, यानी फैटी फिल्ट्रेशन जो होते हैं लीवर के सेल्स उसको जो है प्रिवेंट करना होता है। या उसके लिए आपको क्या करेंगे, टोन्ड मिल्क ले सकते हैं, पनीर ले सकते हैं, दही ले सकते हैं, लीन मीट है, अंडे का सफ़ेद भाग आप ले सकते हैं, फिश थोड़ा सा लाइटली आप यूज़ कर सकते हैं। फैट्स के बारे में यदि बात करें तो ये ना मॉडरेट फैट जो होता है, इंक्लूजन ऑफ मॉडरेट फैट थोड़ा सा हेल्प करता है, लेकिन स्ट्रिक्टली सैचुरेटेड फैट पे हमें नहीं जाना है, कम्प्लीटली अवॉइड करना है। और फोकस जो होना चाहिए हमारा अनसैचुरेटेड फैटी एसिड जिसमें कि एमसीटी ऑयल जो होते हैं इनमें ज़्यादा फोकस होना चाहिए, जो कि बहुत ईजीली डाइजेस्ट होते हैं, जैसे कि होममेड बटर आप खा सकते हैं या कोकोनट वाटर, कोकोनट ऑयल आप ले सकते हैं, ऑलिव ऑयल आप ले सकते हैं, हल्के से थोड़े नट्स हैं या हल थोड़ा सा फिश का सेवन आप बढ़ा सकते हैं। विटामिन्स की यदि हम बात करें, मिनरल्स की यदि हम बात करें तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी सप्लीमेंट्स हमें लेना चाहिए। सोडियम जो होता है, यानी कि इसमें क्या होता है कि यदि हम नमक ज़्यादा खाएंगे तो इडीमा देखने को मिल सकती है, स्वेलिंग बॉडी पे देखने को मिल सकती है, इसलिए सोडियम का सेवन यानी कि नमक का सेवन हमें कम रखना है। पोटेशियम की सप्लीमेंट्स हम ले सकते हैं, एज they are diuretic, यानी कि आप चाय कॉफ़ी भी आप ले सकते हैं। नेक्स्ट है कि तरल पदार्थों का ज़्यादा से ज़्यादा आपको सेवन करना है, जिससे कि जो भी एक्सेस में बिलिरुबिन बन रहा है वो बॉडी से एक्सेस जाकर एक्सक्रीट होकर फ्लश आउट हो सके। का पीला भाग यदि आप खाते हैं या साबुत जो पल्सेस होते हैं जैसे चना है, राजमा है, उन चीज़ों का सेवन हमें नहीं करना है जिसमें कि रेशा हो, फाइबर हो, इन चीज़ों का सेवन हमें कम से कम करना है। नमक का सेवन हमें कम करना है, जैसे बेकिंग सोडा में बने हुए पदार्थ भी कम खाने हैं, अचार है या जो भी प्रिजर्व फूड होते हैं और जिसमें कि पापड़ ज़्यादा हो, जैसे कि पापड़ है, चटनी है, अचार होता है, इनमें भी नमक का जो इंटेक होता है, नमक जो होता है ज़्यादा मात्रा में डला होता है, तो हमें इन चीज़ तो ये जानकारी थी पीलिया यानी कि jaundice के रिगार्डिंग कि पर्टिकुलरली कौन सी चीज़ें हमें नहीं खाना है, किस प्रकार से जो है बिलीरुबिन लेवल बढ़ता है जिसके कारण पीलिया होता है, कौन कौन से कंडीशन में पीलिया होता है, पी ठीक करना है। इसी तरह की जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यदि आप फेसबुक से मुझे देख रहे हैं तो आप मुझे फॉलो करके मुझसे जुड़ सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे हम अल्सरेटिव कोलाइटिस के बारे में, उसमें हमारा डाइट प्लान किस तरह से होना चाहिए, क्या-क्या परेशानियाँ आती है पेशेंट को खाने के रिगार्डिंग, हम, और हमें उसे कैसे टैकल करना होता है। Thanks for watching.